हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बताएं आपको बताएंगे difference between control number and enrolment number in IGNOU. यानी कि अगर आप IGNOU यूनिवर्सिटी में किसी भी प्रोग्राम के अंदर, चाहे वो सर्टिफिकेट हो, डिप्लोमा हो, बैचलर डिग्री हो, मास्टर डिग्री हो या अदर कोई प्रोग्राम हो, आप उसमें एडमिशन्स लेते हैं तो सबसे पहले आपको एक control number प्राप्त होता है और उसके बाद ही आपको enrollment number प्राप्त होता है। आज इन दोनों के अंदर क्या डिफरेंस होता है वो हम आपको बताएंगे। देखिए, when you applied for any program in IGNOU then they give you control number for checking further information regarding your admission. जैसे ही आप IGNOU में किसी कोर्स में अप्लाई करते हैं, सारी डिटेल्स फिलअप करने के बाद में और पेमेंट करने के बाद में आपको एक control number प्राप्त होता है, जिसके बिहाफ पर आप अपने आगे की जो इन्फॉर्मेशन है एडमिशन से रिलेटेड वो प्राप्त कर सकते हैं। When they confirm your admission, जब आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है, then you are enrolled in applied program in IGNOU. आप एनरोल हो जाते हैं उस कोर्स के अंदर and IGNOU gives you your enrolment number. तब आपको अपना enrollment number प्राप्त हो जाता है, जो कि एक बहुत ही ज़रूरी होता है, because आपका enrollment number ही आपका रोल नंबर रहता है in full duration of your completion of your applied program. जिस प्रोग्राम के तहत आपने अप्लाई किया है उसमें आपका enrollment number ही आपका रोल नंबर रहेगा, जो आपको समय समय पर एग्जामिनेशन में, प्रैक्टिकल में, सर्टिफिकेट्स या डिग्रीज प्राप्त करने में काम आता रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी एक छोटी सी update about this difference. I hope ये वीडियो आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। इसी प्रकार के अन्य प्रा-, वीडियो प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।